नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है टेलिकॉम डिस्टर्ट क्लास्रोम में मेरा नाम है रोहे ये सेशन स्पेशली टेलिकॉम सेक्टर के एक जॉब रोल ऑप्तिकल फाइवर टेकनीशन के लिए बनाया गया है तो आए अब बीना किसी देरी के शुरू करते हैं दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है स्पेशिफिकेशन औफ ऑप्तिकल फाइबर केबल तो सबसे पहले हम जानेंगे कि अप्तिकल फाइबर केबल की स्पेशिफिकेशन के बारे में जानना क्यों आवश्क है तो प्यारे दोस्तों, कभी भी optical fiber cable को install करने से पहले उसे purchase करना पड़ता है और ये जरूरी है कि आप right product खरीदे अपनी हर प्रकार की installation के लिए तो specification की जानकारी होना बहुत ज़ादा हमेत रखता है इसके अलावा जो भी installer optical fiber cable को install करते हैं उनकी competitive bid situation यानि competitors के को ध्यान में रखते हुए जो है optical fiber की specification को apply गरना बहुत ज़ादा important यहाँ पे हो जाता है इसके साथ जो भी installer होते हैं, optical fiber को install करते हैं जादतर installers को जो है वो lack of knowledge होता है, experience नहीं होता है एक detailed specification वो optical fiber cable की नहीं लिख पाते हैं installation से पहले तो जादतर जो है वो contractors जो है वो engineers की सलाव हो लेते हैं इसलिए जो है specification के बारे में जानकारी एक बड़ा ही महत्पून मुदा है तो optical fiber cable को जो basically डो categories में categorize किया गया है सबसे पहले single mode optical fiber cable and the second is a multimode optical fiber cable जबकि commercial basis पे optical fiber cable को जो है वो तीन basic types में divide किया गया है सबसे पहले outdoor optical fiber cables indoor optical fiber cables and indoor and outdoor जिनमें दोनों विशेशता हैं होती है वो optical fiber cables single mode और multi mode optical fiber cables का अपने आप में एक अलग इस्तेमाल है single mode optical fiber cables को जो है वो long distance data travel करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है जबकि multi mode optical fiber cables को short distance जो है वो data signal transfer करने के लिए यूज किया जाता है तो इन cables के से जो है वो इनके understanding से जो है वो installers को एक possibility मिल जाती है कि अगर हम इन cables का use indoor के लिए करेंगे यानि किसी building के अंदर के लिए करेंगे तो हमें क्या क्या स्पैसिफिकेशन की जरूरत होगी outdoor के लिए करेंगे तो किन स्पैसिफिकेशन को जो है वो ध्यान में रखना पड़ेगा अब अगर हम स्पैसिफिकेशन की बात करें तो हम कैसी स्पैसिफिकेशन इंडोर optical fiber cables में जो है वो prefer करते हैं तो सबसे पहली जो है flexibility इंडोर optical fiber cable installation के लिए flexible cable होना बहुत जादा important है क्योंकि जादा bands का सामना पड़ सकता है इसके अलावा tensile strength उनकी stretch की limit है वो strong होनी चाहिए मजबूत होनी चाहिए इसके साथ साथ हम उसकी ease of handling के उपर बहुत जादा ध्यान देते हैं क्योंकि अगर indoor installation करने से पड़ेगी तो उसको easily handle किया जा सके अंदर easily carry किया जा सके इसके अलावा जो है वो flame retard जो है उनके अंदर ये specification होना भी बहुत जादा important हो जाता है क्योंकि we need wires who don't catch fires इन कुछ specifications का कुछ basic specifications है इनका ध्यान रखना जो है वो बहुत जर्वी होता है during installation of indoor optical fiber cables Now if we talk about the specification for outdoor optical fiber cables तो optical fiber cables जो outdoor के लिए use होती है they should be temperature resistant क्योंकि वो outside environment के साथ deal करेंगी तो गर्मी ठंड different type of seasons को जो है वो face कर सके temperature resistant हो इसके अलावा जो है वो water resistant हो उसके अंदर पानी जो है वो इकटा ना हो जिसकी वज़े से उसके अंदर के fiber को कोई stress हो इसके साथ साथ जो है वो resistant होनी चाहिए sunlight के या moisture के नहीं तो fiber पे stress हो सकता है impairment वहां पे face की जा सकती है जिससे की data signal को loss हो सकता है इसके अलावा जो है tensile strength जो है वो भी strong होनी चाहिए क्योंकि उसमें long pull distances होते हैं जो हो आउट्डोर optical fiber cables के बारे में यह है कि optical fiber cable जो आउट्डोर इंस्टॉल की जाती है वो लगभग जो है एक long interval of time की planning से जो है उनको इंस्टॉल किया जाता है वो जादा मार जहिलती है in comparison to indoor optical fiber cable को इंस्टॉल करते वक्त जो जितना नहीं फरक पड़ता है उन पर जादा जो है वो फरक पड़ता है तो यहां पर जो है वो एक सबसे गंबीर समस्य जो है वो water blocking के अगर water block जो है proper outdoor cables में नहीं होगा तो उसे क्या है जो पानी की leakage से जो है वो stress जो है glass fibers में create हो सकता है इसके अलावा जब तो फोल टेंपरेचर में वो water droplets can freeze or can create more stress to the glass fibers तो उसे जो है water blocking जो है बड़ा important हो जाता है for outdoor cables अब अगर हम optical fiber cable indoor outdoor boat की बात करें तो यह जो cables होती है इनमें दोनों की specifications मौजूद रहती है indoor outdoor दोनों की विशिशता इनमें होती है तो indoor outdoor की जो भी specifications है like temperature resistant यह होती है flexible यह होती है easy to install होती है and इसके लावा water resistant की quality इनमें होती है और यह resistant to sunlight and moisture होती है because indoor and outdoor दोनों के लिए use होता है तो इनके लिए tensile strength भी जो है इनके लिए strong होती है इसके लावा जो क्या खास बात है इनके लग करती है यह expensive होती है because of the material used in facturing of these cables and इसके लावा जो है यह splice points को eliminate करने के लिए होती है building to building run में जब इनको install किया जाता है तो यह splice point को जो है वहां पर remove करती है को चांस नहीं रखती है इसके अलावा जो है यह outdoor cables की तरह resemble करती है जादा तर जो है इन में outdoor cables की qualities जो है जादा देखने को मिलती है तो ऐसा लगता है कि यह outdoor cables ही है अब हम optical fiber की कुछ specifications को detail में समझेंगे जिनके बारे में जानना जो है वो बड़ा ही जरूरी है सबसे पहले जो है वो हम optical fiber की tensile load strength के बारे में जानेंगे optical fiber cable के लिए उसके tensile strength जो है उसका highest load और pulling force जो उसके ओपर लगाया जाता है और जब तक वो तूटती नहीं, damage नहीं होती है उसे कहा जाता है कभी-कभी जो confusion create कर दी जाती है कि शायद जो tensile strength है वो breaking strength है जब तक वो wire क्या cable तूटती नहीं है शायद वो उसकी limit है बट ऐसा नहीं है It is a realistic allowable limit जब तक यह allow करती है उसको stretch करना that strength is called as the tensile strength of an optical fiber cable Tensile strength values को define के जाते है optical fiber cable में दो समय पर The first one is during installation जब install करते है optical fiber cable को तो कभी उसे duct से बाहर निकाला जाते है कभी उसे bends उसमें दिये जाते है तो वो जो है उसके उपर stretch feel होता है उसके tensile strength के उपर impact पड़ता है वो short arm के लिए होता है And the second is जब installation complete हो जाती है उसके बाद जो pulling distances, long pulling distances के लिए जब उसको निकाला जाता है, pull किया जाता है तो operating load उसके उपर पड़ते है, वो long term के लिए होते है तो वहाँ पे भी tensile strength की value को जो है वो check किया जाता है और यह values जो है depend करते है, cable construction किसी साब से हुआ है, कितना fiber का count है वहाँ पे Optical Fiber Cable के manufacturing plants में Optical Fiber Cable का जो tensile strength को चेक करने के लिए Testing machines को उप्यों किया जाता है, जैसे कि आप इस वीडियो में भी देख रहे होंगे एक testing machine है जिसमें Optical Fiber Cable को roll किया गया है दो drums में अब हम Optical Fiber Cable की एक और specification minimum bending radius के बारे में पढ़ेंगे किसी Optical Fiber की minimum bending radius उसकी limit होती है जहां तक एक Optical Fiber Cable को bend किया जा सकता है और इस bending limit को जो है वह identify करने के लिए, measure करने के लिए उसका inside curve जो है वह calculate किया जाता है अगर Optical Fiber Cable को bend करते वक्त अगर excessive bending कर दी जाए उसकी limit से जादा बैंड कर दिया जाए तो उसका fiber जो है वह break हो सकता है loss of light जो है हमें face करने को मिल सकती है जिसे हम attenuation भी कहते हैं आई एक वीडियो में यह live practical देखते हैं कि कैसे एक OFC को break करने के बाद आप देख सकते हैं यह OTDR पर reflect कर रहा है data signal loss हो रहा है 54 पॉइंट संथिंग डेसिबल तक पहुंच गया जितना हमने ब्रेक किया उतना यह decrease हो रहा है अब एक बार इसे इसकी जो minimum bending radius की limit है उसे जादा जो है हम bend करके इसको देखेंगे और देखेंगे इसकी minimum bending limit है उसे हम cross करेंगे वहां तक cross करेंगे जहां तक fiber तूट जाएगा तो आप OTDR पर देख सकते हैं इसकी decrease हो रही है यहां पर भी fiber तूट चुका है तो fiber तूटने के बाद अब वापिस अगर इसे सीधा भी करेंगे तो जो data signal है उसमें कोई भी increase देखने को हमें नहीं मिलेगा मुझे उम्मीद है कि अब आपके लिए यह lecture जो है कुछ helpful होगा thank you very much have a great time good bye झाल